हेलो फ्रेंड्स, इस समय हम MS PowerPoint बिल्कुल शुरू से सीख रहे हैं और इसके पहले वाले वीडियो में हमने एनिमेशन टैब को पूरा कंप्लीट किया था कि एनिमेशन टैब का काम क्या होता है। और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे powerpoint के Slide show tab के बारे में कि powerpoint में Slide show ऑप्शन का यूज किस तरीके से करते हैं। अगर आप लोग MS PowerPoint बिल्कुल शुरू से सीख रहे हो तो हमारे सभी वीडियो देखिए, आप लोग powerpoint के एक्सपर्ट बन जाओगे और उन वीडियो की लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएंगी। तो चलिए हम अपने वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो चलिए जानते हैं। यहाँ पर हमने पहले से कुछ स्लाइड बना के रखी हैं ताकि आप लोगों को हम अच्छे से समझा सकें Slide show ऑप्शन के बारे में। और Slide show के पहले हमारा एनिमेशन का टैब आता है जिसको हमने पीछे पूरा कंप्लीट कर लिया है और इसमें हम Slide show ऑप्शन का यूज करना सीखेंगे। Slide show, slide show के नाम से ही पता चलता है कि हमारी जो स्लाइडें हैं इनको हम किस तरीके से शो करवाना चाहते हैं। तो इसमें सबसे पहला हमारा जो ऑप्शन है फ्रॉम बिगनिंग का। फ्रॉम बिगनिंग की सहायता से हम अपने स्लाइडों को बिल्कुल शुरू से शो करवा सकते हैं, जो हम कीबोर्ड की F5 button press करके यूज करते थे। जब हम फ्रॉम बिगनर पे अपना कर्सर लेके जाएंगे तो यहाँ पे शॉर्टकट भी नीचे लिख के आती है F5। तो F5 press करें या हम फ्रॉम बिगनिंग पे क्लिक करेंगे, हमारे सामने बिल्कुल शुरू से स्लाइड ओपन हो जाएंगी। क्लिक करेंगे हमारी नेक्स्ट स्लाइड आएगी, फिर क्लिक करेंगे हमारी नेक्स्ट स्लाइड यहाँ से इस तरीके से आती जाएंगी। तो ये होता है फ्रॉम बिगनिंग का काम कि फ्रॉम बिगनिंग से हम क्या करते हैं। फ्रॉम बिगनिंग के बाद नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा फ्रॉम करंट स्लाइड। इससे क्या होता है, जिस भी स्लाइड पे हम होंगे अगर हम उसी स्लाइड को शो करवाना चाहते हैं तो फ्रॉम करंट Slide show का यूज करेंगे। क्लिक कर देंगे तो जिस भी स्लाइड पे हम होंगे हमारे सामने वही स्लाइड ओपन होगी। स्कैप बटन प्रेस करेंगे हम फिर बैक आ जाएंगे। जैसे कि स्लाइड नंबर फाइव है, क्लिक किया, हम चाहते हैं केवल इसी स्लाइड को शो करवाना, तो फ्रॉम करंट स्लाइड पे क्लिक करेंगे, हमारे सामने वही स्लाइड शो होगी। तो इस तरीके से हम करंट स्लाइड का यूज करते हैं। फिर इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आता है प्रेजेंट ऑनलाइन का। अगर हम ऑनलाइन अपने स्लाइडों को कहीं पे प्रेजेंट करना चाहें तो कर सकते हैं, उसके लिए हमारे कंप्यूटर में इंटरनेट कनेक्ट होना चाहिए। फिर इसके बाद हमारा नेक्स्ट ऑप्शन आता है कस्टम Slide show.
कस्टम Slide show का काम क्या होता है, जैसे कि हमारे सामने पांच Slide show हैं, हम चाहते हैं केवल एक नंबर स्लाइड को और तीन नंबर स्लाइड को और पाँच नंबर स्लाइड को शो करवाना, तो हम कस्टम Slide show से करवाते हैं। कस्टम Slide show की सहायता से हम जितनी भी स्लाइडें शो करवाना चाहें अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे हम कस्टम Slide show पे करेंगे क्लिक, कस्टम Slide show पे क्लिक किया, नीचे लिख के आ रहा है कस्टम शो, कस्टम शो में जाएंगे, यहाँ पे हम न्यू पे क्लिक करेंगे। हमारे सामने जितनी स्लाइडें हैं यहाँ पे हैं। हम चाहते हैं पहली Slide show हो, पहले स्लाइड पे क्लिक करेंगे, फिर तीसरी स्लाइड पे क्लिक करेंगे यहाँ पे, और इसके बाद हम पाँच नंबर स्लाइड पे क्लिक करेंगे और यहाँ से कर लेंगे ऐड, ऐड करेंगे, यहाँ पे करेंगे ओके, ओके किया, फिर यहाँ पे शो का ऑप्शन है, शो पे क्लिक कर देंगे। अब हमारे सामने जितनी स्लाइडें हमने यहाँ से सेलेक्ट की हैं उतनी ही स्लाइड हमारे सामने शो होंगी। जैसे हम क्लिक किया, हमारे सामने तीन नंबर की स्लाइड आई है, फिर क्लिक करेंगे, हमारे सामने जो स्लाइड आई है ये स्लाइड पाँच नंबर की है। तो इस तरीके से हम जितनी भी स्लाइड्स चाहें वो स्लाइड अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेंगे। जैसे कि हम कस्टम स्लाइड पे फिर क्लिक किया, कस्टम शो वन दिया है, क्लिक कर देंगे और यहाँ पे क्लिक करेंगे, हमारे सामने वन, थ्री और फाइव नंबर की स्लाइड शो होगी। फिर इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है सेट अप Slide show. हम यहाँ से अपने स्लाइडें जो हैं इनका सेटिंग कर सकते हैं। जैसे कि क्लिक किया, हमारे सामने नया ऑप्शन ओपन होके आएगा सेट अप Slide show. यहाँ पे दिया है present by a speaker full screen, यानी कि जब हम Slide show करते हैं तो हमारी Slide show फुल स्क्रीन में ओपन होगी, इसीलिए यहाँ पे पॉइंट लगा है। अगर हम browsed by an invite individual window, यानी कि विंडो के अकॉर्डिंग अगर शो करवाना चाहें तो हम इस पर क्लिक कर लेंगे। फिर यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन है इसमें शो Slide show, यानी कि हम ऑल स्लाइड सभी Slide show करवाना चाहें तो यहाँ पे टिक करेंगे, फ्रॉम पे क्लिक करेंगे तो इसका काम होता है जैसे कि एक से पाँच तक Slide show हैं, हम चाहते हैं दो से लेके चार तक Slide show हों, तो यहाँ पे हम टाइप करेंगे टू और यहाँ पे टाइप करेंगे फोर, यहाँ पे हम फोर करेंगे और यहाँ से करेंगे ओके, ओके किया। अब हम फ्रॉम बिगनर पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने जो हमने वहाँ से सेटिंग की है उसी सेटिंग के हिसाब से स्लाइड हमारी ओपन होंगी। फिर हम करेंगे सेटअप Slide show पे और यहाँ से कर देंगे ऑल और करेंगे ओके। अब जब हम फ्रॉम बिगनिंग पे क्लिक करेंगे तो बिल्कुल वन नंबर स्लाइड से हमारी जो स्लाइड है ओपन होंगी। तो इस तरीके से हम सेटअप Slide show का यूज करते हैं, यहाँ पे लिखा है। फिर यहाँ पे लिखा है लूप कंटिन्यूसली यूटली।
स्कैप, यानी कि हम स्कैप ना करें और हमारी जो स्लाइडें हैं शुरू से लेके लास्ट तक शो हों, फिर ऑटोमेटिक शुरू से स्टार्ट हो जाएं। तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और करेंगे ओके। फिर हम करेंगे फ्रॉम बिगनिंग पे। अब हम जब क्लिक करेंगे इस तरीके से क्लिक करते जाएंगे, लास्ट वाले में आएंगे तो फिर से हमारी वही वन नंबर स्लाइड से स्टार्ट हो जाएगा। अब हम कीबोर्ड से स्कैप बटन यूज करेंगे तो हमारा उस तरीके से ऑप्शन आएगा। तो हम इस तरीके से सेटअप Slide show का यूज करते हैं। फिर इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है हाइड स्लाइड का। हम चाहते हैं जब हम स्लाइड को शो करें तो दो नंबर की जो स्लाइड है ये ना शो हो, तो इसको यहाँ से कर देंगे हाइड। जब हाइड करेंगे तो इसका कलर हल्का हो जाएगा। अब हम चाहते हैं पाँच नंबर स्लाइड है ये भी ना शो हो, क्लिक करेंगे, स्लाइड हाइड कर देंगे और यहाँ पे फ्रॉम बिगनर पे क्लिक करेंगे, एक नंबर स्लाइड आएगी। फिर हमारी जो स्लाइड है तीन नंबर स्लाइड आएगी, फिर चार नंबर आएगी। तीन ही स्लाइड आएंगी और दो स्लाइडों को हमने हाइड कर दिया है। फिर शो करवाना हो क्लिक करेंगे, टिक हटा देंगे यहाँ से। फिर क्लिक किया पाँच नंबर पे, हाइड स्लाइड से टिक हटा देंगे। अब जब हम यहाँ से शो करेंगे तो हमारी सभी स्लाइडें शो होंगी कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे हमने setup slide show, hide slide show को भी कंप्लीट कर लिया है। फिर इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आता है रिहर्स टाइमिंग का। जैसे कि जब हम किसी भी स्कूल या किसी के लिए presentation को तैयार करते हैं कि हमें वहाँ पे किस तरीके से बोलना है, तो हम उसकी पहले रिहर्सल अपने आप कर लेते हैं, यानी कि अपने आप हम उसको पहले प्रैक्टिस करते हैं किस तरीके से हम वहाँ बोलेंगे और एक स्लाइड पे हमारा कितना समय लगेगा। तो वो चीज़ हम रिहर्सल टाइमिंग को अप्लाई करके चेक कर सकते हैं। जैसे कि हम रिहर्स टाइमिंग पे क्लिक करेंगे, हमारे सामने यहाँ पे जो रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है ये भी शो हो रहा है और एक स्लाइड में टोटल कितना समय लगेगा यहाँ पर है और टोटल सभी स्लाइडों का समय यहाँ पे काउंट होगा। जब हम क्लिक किया तो इस स्लाइड में अभी यहाँ पे 14 सेकंड का समय लगा है। फिर क्लिक किया, दूसरी स्लाइड आ जाएगी, यहाँ पे समय चल रहा है। इस स्लाइड को हम जब रिहर्सल करेंगे, इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो जो भी समय लगेगा यहाँ पे शो होगा। यानी कि हम यहाँ पे रिहर्स करके नहीं दिखा रहे हैं, जब आप इसको किसी को समझाएंगे कि इसका यूज किस तरीके से करना है, फिर ट्रिपल सी कोर्स के बारे में, टैली के बारे में समझाओगे, जो समय लगेगा वो यहाँ पे शो होगा और टोटल समय हमारा यहाँ पे दिखाई देगा। फिर क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पे टाइमिंग स्टार्ट हो जाएगी। फिर क्लिक करेंगे, फिर यहाँ पे इस स्लाइड की टाइमिंग शो होगी। फिर क्लिक करेंगे तो इस स्लाइड की यहाँ पे टाइमिंग शो होगी और क्लिक कर देंगे और यहाँ से हमको यस कर देना है। फिर यहाँ पे जब हमने यस किया है तो स्टेटस बार में जो यहाँ पे दिखाई दे रहा है स्लाइड सॉर्टर का, क्लिक करेंगे। अब हम यहाँ से देख सकते हैं किस स्लाइड पे हमारा कितना समय लगा है। पहली स्लाइड पे 15 सेकेंड, दूसरी स्लाइड पे 27 सेकेंड, तीसरी पे 4 सेकेंड और इसी तरीके से 3 और 2 सेकेंड का समय यहाँ पे लगा है।
तो इस तरीके से हम रिहर्सल टाइमिंग का यूज करके अपने स्लाइडों की हम रिवीजन कर सकते हैं कि किस स्लाइड को समझाने में कितना समय लगेगा, वहाँ हम अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेंगे। फिर उसी तरीके से करना हो तो हम व्यू में आके नॉर्मल पे क्लिक करें या स्टेटस बार में यहाँ पे नॉर्मल का ऑप्शन है, क्लिक करेंगे, ठीक उसी तरीके से हो जाएगा। फिर यहाँ पे Slide show में रिहर्स टाइमिंग का यूज हमने कर लिया है। यहाँ पे दिया है यूज टाइमिंग कि अगर हम जब इसका Slide show करें उसी हिसाब से ओपन करना चाहें यूज टाइमिंग पे तो हम उसी हिसाब से कर सकते हैं। फिर इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन है रिकॉर्ड Slide show. जो हमारी स्लाइड हैं अगर हम इनको रिकॉर्ड करना चाहें तो यहाँ पे रिकॉर्ड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे स्टार्ट पे हम क्लिक कर देंगे। स्टार्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ से रिकॉर्डिंग चालू हो जाएगी। अब जैसे कि यहाँ पे ब्रश है, ब्रश पे क्लिक किया, हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। कोई चीज़ हमको समझानी हो तो यहाँ से इस तरीके से हम समझा सकते हैं। फिर हम यहाँ पे आएंगे ब्रश पे और यहाँ पे पेन पे टिक कर देंगे, नॉर्मल हो जाएगा। फिर क्लिक करेंगे, इस स्लाइड की हमने इतनी रिकॉर्डिंग की, फिर क्लिक किया, दूसरी स्लाइड आ जाएगी। यहाँ पे जब है, यहाँ पे हम पेन कलर ले लेंगे, कलर जो भी लेना हो ले लेंगे। और यहाँ से इस तरीके से किसी भी कोर्स के बारे में अगर हमें किसी को इन्फॉर्मेशन देनी हो तो यहाँ से इस तरीके से हम इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं। ये हमारी होती हैं रिकॉर्डिंग टाइमिंग का। यहाँ पे इसी तरीके से फिर हम करेंगे ब्रश पे क्लिक, पेन पे क्लिक कर देंगे, नॉर्मल हो जाएगा। क्लिक करेंगे, यहाँ पे रिकॉर्डिंग स्टार्ट रहेगी। फिर क्लिक किया, फिर क्लिक किया और फिर क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम कीप पे क्लिक कर देंगे। अब आप लोग देख रहे होंगे हमारी जो रिकॉर्डिंग थी रिकॉर्डिंग हो गई है और हमारी जो स्लाइडें हैं इनको जो हमने समझाया है कितना समय लगा है वो भी यहाँ से देख सकते हैं। और यहाँ पे जब हम यहाँ पे एक माइक का ऑप्शन है, यहाँ से भी हम रिकॉर्डिंग अपनी एडजस्ट कर सकते हैं।
स्टार्ट पे क्लिक करेंगे, यहाँ से रिकॉर्डिंग चालू हो जाएगी।
यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे हमारी इसमें माइक ऐड थी, तो जो हमारी स्लाइडें हैं इन पे हमारी वॉइस रिकॉर्ड हो गई है।
अब जैसे कि यहाँ पे ब्रश है, ब्रश पे क्लिक किया, हम रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। कोई चीज़ हमको समझानी हो तो यहाँ से इस तरीके से हम समझा
इस तरीके से हम इन स्लाइडों पे जो भी रिकॉर्डिंग करना चाहें रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। उसके लिए हमारे कंप्यूटर से माइक वगैरह कनेक्ट होनी चाहिए, तब हम इसमें ऐड कर सकते हैं। क्योंकि हमने यहाँ पे माइक पहले से ऐड की है, जब हम अपनी स्लाइड को यहाँ से करेंगे चालू तो जो भी रिकॉर्डिंग की है वो यहाँ पे वॉइस होने लगती है।
क्लिक किया, दूसरी स्लाइड आ जाएगी। यहाँ।
तो हमने यहाँ पे रिकॉर्डिंग स्लाइड भी देख ली कि रिकॉर्डिंग स्लाइड का काम क्या होता है। फिर यहाँ पे नेक्स्ट ऑप्शन है मॉनिटर का। हमारे कंप्यूटर में जो भी मॉनिटर कनेक्ट हो यहाँ से हम उनको देख सकते हैं और अपनी स्लाइड को हम किस किस मॉनिटर पे शो करवाना चाहते हैं। तो हम इस तरीके से यहाँ पे मॉनिटर को एडजस्ट कर लेंगे, मॉनिटर का काम क्या होता है। तो इस वीडियो में हमने Slide show को पूरा कंप्लीट कर लिया है कि slide show का यूज किस तरीके से करते हैं और इसके एक एक ऑप्शन के बारे में। अगर आप लोगों की कोई भी कंफ्यूजन हो तो कमेंट करके पूछ सकते हो, हम आप लोगों को अगले वीडियो में उसकी कंफ्यूजन दूर कर देंगे। तो वीडियो आप लोगों को हमारा कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप लोग A D C A basic course बिल्कुल शुरू से सीखना चाहते हो तो हमारे चैनल के माध्यम से सीख सकते हो। जब हम ए डी सी ए का पूरा कोर्स कंप्लीट करेंगे तो हम आप लोगों को बता देंगे कि इसका सर्टिफिकेट पाने का प्रोसेस क्या रहेगा, क्योंकि हम अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों को सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड कराएंगे। तो वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, अगर चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब और अपने दोस्तों तक शेयर जरूर करना। वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद और हम अगले वीडियो में रिव्यू टैब को पूरा कंप्लीट करेंगे कि रिव्यू टैब का यूज कैसे करते हैं। हम मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for this watching video.